होमवर्क का जो भी आंसर है तुम लोग क्या कर सकते हो, कैलकुलेटर पे चेक कर सकते हो सही आया है क्या नहीं आया है, ठीक है। तो अगर कौन सा उसमें डिफिकल्ट है तो वो मुझे बताओ। होमवर्क में वन टू थ्री फोर ऐसा नंबर से बताओ मुझे कौन सा तुमको डिफिकल्ट लग रहा है, तो वो बताओ कि कैलकुलेशन में ये डिफिकल्ट है, ऐसा जो भी है होमवर्क में। अगर नहीं डिफिकल्ट तो नेक्स्ट एग्जांपल्स लेते हैं, अगर डिफिकल्ट नहीं है तो नेक्स्ट एग्जांपल लेता हूं मैं। चलो बोलो, एग्जांपल में कुछ चाहिए क्या होमवर्क में? नहीं, नहीं चाहिए तो नो बोलो, चाहिए तो नंबर भेजो। चलो फटाफट काम करो उतना। अरे बोलो, लिखो इधर लिखो, कोई भी नहीं चाहिए, ठीक है। चलो मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिकेशन जनरली क्या रहता है? मल्टीप्लिकेशन जनरली सिंपल ही रहता है, मल्टीप्लिकेशन में ज्यादा डिफिकल्टी आता नहीं है। डिफिकल्टी आता है डिवीजन में, डिफिकल्टी मोस्टली आता है डिवीजन में, तो डिवीजन का हम लोग अभी देखेंगे। तो एक सिंपल, अ, डिवीजन लेता हूं मैं, उसके बाद डिफिकल्ट डिवीजन करेंगे, ठीक है। चलो तो क्या है यहां पर, लिखो क्वेश्चन लिखो, four zero two, four zero two point five divided by fourteen fifty five, four zero two point five divided by fourteen fifty five, इसको मैं बोलता हूं वाई। ये डिवीजन फाइंड आउट करने का है, चलो लिखो, ये डिवीजन फाइंड आउट करने का है। हाँ, आंसर में स्मॉल चेंज रह सकता है, फोर्थ डिजिट डिफरेंट रह सकता है। कैलकुलेटर पे जो तुम लोग कैलकुलेशंस करोगे और लॉग टेबल से जो कैलकुलेशन करोगे, तो जो कैलकुलेटर से आता है और लॉग टेबल से आता है उसमें फोर्थ डिजिट में फर्क रहता है। फोर्थ डेसिमल नहीं बोल रहा हूं मैं, फोर्थ डिजिट, ठीक है ना। अपना चार डिजिट का आंसर आता है उसमें फोर्थ डिजिट में प्रॉब्लम रह सकता है, ठीक है, उसका कोई टेंशन मत लो, उतना प्रॉब्लम रह सकता है। चलो ये एग्जाम्पल लिख के लो, ये एग्जाम्पल लिख के लो, चलो करने का इसको अभी।
लिख लिया? चलो तो ये एग्जाम्पल देखो मैं कैसे करता हूं, इतना कुछ डिफिकल्ट नहीं है, इतना कुछ डिफिकल्ट नहीं है, लेकिन डिवीजन में सब्ट्रैक्शन करना पड़ता है और जब बार आता है तो सब्ट्रैक्शन कैसे करने का वो थोड़ा आ, गलत हो सकता है, वहां पे गलती होने का चांस कितना है, बहुत ज्यादा है। तो चलो देखो इधर, चलो इधर देखो, तुम्हें करने के लिए मैं न्यूमेरिकल्स देता हूं, लेकिन ये वाला इधर देखो, देखो क्या करना है। तो फर्स्ट मैंने लिया लॉग, तो फर्स्ट स्टेप में क्या करने का, हाँ इंस्ट्रक्शन क्या, कल एग्जाम है same time seven thirty to seven eight thirty. कल एग्जाम का टाइम क्या है, seven thirty to eight thirty. Exam syllabus क्या है, लॉगरिथम तो रहेगा एग्जाम को सिलेबस को, और क्या रखेंगे, और इंटीग्रेशन भी रहेगा, ठीक है। लॉग और इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन के थोड़े कम न्यूमेरिकल्स रहेंगे, लॉग के ज्यादा रहेंगे। तो प्रिफरेबली लॉग टेबल अपने पास रखो, प्रिफरेबली क्या करो, अपने पास लॉग टेबल रखो। लॉग टेबल नहीं है तो फिर तुम्हें मोबाइल पर ही ऑनलाइन देख के सॉल्व करना पड़ेगा, तो उसके लिए थोड़ा टाइम लग सकता है, एग्जाम में उसके लिए थोड़ा टाइम लग सकता है। तो देखो लॉग टेबल है तो अच्छा है, स्टेशनरी शॉप्स ओपन हुआ है, लॉग टेबल तुम्हें मिल सकता है वहां पर, ठीक है। चलो कल exam seven thirty to eight thirty, कौन सा कौन सा, इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन के कम न्यूमेरिकल्स सिक्स सेवन और लॉग, लॉग के न्यूमेरिकल्स फिफ्टीन टू फोर्टीन लॉग के न्यूमेरिकल्स रहेंगे, ठीक है। चलो चलो सब लोग अभी इधर देखो कैसा करना है। तो इसको हमको कैलकुलेट करना है, तो दोनों तरफ मैं लॉग लेता हूं, दोनों तरफ लॉग लेने के बाद क्या होता है, log of y is equal to log of four zero two point five, log of four zero two point five minus इधर लिखता हूं minus log of fourteen fifty five, log of this, ये इधर लिखना था लेकिन मुझे इधर जगह चाहिए, इधर भी कैलकुलेशन करना है, तो दे लॉग ऑफ ऊपर वाला माइनस लॉग ऑफ नीचे वाला। तो अभी इसका लॉग कितना आता है बोलो, कैरेक्टरिस्टिक। सब लोग इधर ही देखो, सब लोग इधर ही देखो, ठीक है ठीक है, पॉइंट दिख नहीं रहा क्या ऐसा, ठीक है चलो ओके। तो अभी इसका लॉग निकालना है, तो इसका लॉग कैसे निकालने का, धीरे धीरे सब लोग अभी कैलकुलेशंस मत करो, देता हूं तुमको। तो इसका लॉग कैसे निकालने का, कैरेक्टरिस्टिक कैसा, डेसिमल कितने से शिफ्ट करना पड़ता है, वन और टू, तो ये टू आ गया, वन और टू तो कैरेक्टरिस्टिक टू आ गया। फोर्टी टू फाइव में देखने का, अभी कहां पे देखने का, फोर्टी की लाइन में टू और फाइव में। तो चलो देखते हैं, फोर्टी की लाइन में टू और फाइव में, फोर्टी की लाइन में टू और फाइव में, फोर्टी की लाइन में टू, फोर्टी के लाइन में टू कितना है? Sixty forty two. Forty के लाइन में टू और फाइव में, और फाइव, फाइव में फाइव है, तो ये फाइव और ये टू कितना हो जाएगा? सेवन। ठीक है, चलो तो कितना आ गया इसका कैरेक्टरिस्टिक आ गया टू, और मैंटिसा फोर्टी की लाइन में टू और फाइव में, ये देखा तो कितना आ गया? Sixty forty seven. अब उसके बाद क्या है, इसका देखना है, इसका कितना आएगा? अभी डेसिमल दिख ही नहीं रहा, मतलब डेसिमल यहाँ पर है, तो वन टू थ्री, तो ये आया थ्री, इधर बार वगैरह कुछ नहीं आता, माइनस वन टू थ्री, तो थ्री। और कहाँ पे देखना है? फोर्टीन की लाइन में फाइव और फाइव में, ये कहाँ पे देखना है? फोर्टीन की लाइन में फाइव और फाइव में। तो चलो देखते हैं, फोर्टीन की लाइन में फाइव और फाइव, फोर्टीन की लाइन में, फोर्टीन की लाइन में फाइव कितना है? सिक्सटीन फोर्टी। फोर्टीन की लाइन में फाइव में कितना है? Sixteen forty. फोर्टीन की लाइन में फाइव में कितना है? Sixteen forty. और मीन डिफरेंस में भी फाइव में ही देखना है, तो यहाँ पर फाइव में कितना है? यहाँ पर फिफ्टीन है। ठीक है, तो सिक्सटीन फोर्टीन था और मीन डिफरेंस में फिफ्टीन था, तो इसमें फिफ्टीन ऐड करने के बाद फाइव प्लस फोर नाइन और वन प्लस वन टू, तो ट्वेंटी नाइन बनता है। अब इनका सब्ट्रैक्शन देखो कैसे करना है, इनका सब्ट्रैक्शन कैसे करना है देखो। तो इसको क्या करता हूं मैं, इसको ऐसे करता हूं देखो, two point six zero seven six zero four seven minus zero point one six two nine, ये बाजू में रखता हूं, और ये जो थ्री है ये बाजू में रखता हूं, माइनस थ्री। समझ रहा है क्या? देखो ये स्टेप समझता है क्या? देखो जरा, ये वाला जो स्टेप किया है मैंने, यहाँ पर क्या किया है, ये वाला स्टेप मैं ऊपर लिखता हूं, देखो जरा, इधर ही थोड़ा मिस्टेक होने का बहुत चांस है, इधर सब लोग अभी पूरा फुल अटेंशन से देखो। तो इनका सब्ट्रैक्शन कैसे करने का, two point six zero four seven minus three plus zero point one six two nine. तो ये जो था एज it is लिखा है मैंने, चलो चलो इधर देखो अभी, ये जो था एज it is लिखा है मैंने, और इसको कैसा लिया? थ्री को और सिक्सटीन ट्वेंटी नाइन को सेपरेट सेपरेट लिया। तो थ्री को और सिक्सटीन ट्वेंटी नाइन को सेपरेट सेपरेट लिया और दोनों को सब्ट्रैक्ट करना है। दोनों को इससे सब्ट्रैक्ट करना है। तो माइनस थ्री को बाजू में लिया मैंने और ये भी माइनस ही होता है ना, माइनस थ्री और माइनस दिस. तो इसका और इसका सब्ट्रैक्शन करता हूँ, बाद में थ्री माइनस करेंगे। इन दोनों का सब्ट्रैक्शन करेंगे और बाद में थ्री माइनस करेंगे। समझ रहे क्या? ठीक है? तो इधर ही लेता हूँ, चलो। इसका और इसका सब्ट्रैक्शन करता हूँ और माइनस थ्री को बाजू में रखता हूँ। तो two point six zero four seven minus zero point one six two nine इनका सब्ट्रैक्शन करने का और जो माइनस थ्री था ये बाजू में रखता हूँ। जो भी आता है आंसर, जो भी आंसर आता है उसमें से थ्री भी और माइनस करना है, ठीक है? माइनस थ्री इधर बाजू में, इन दोनों का सब्ट्रैक्शन इधर। तो कितना? सेवन में से नाइन गया। अभी तुम्हारे हिसाब से तुम कैसे करते हो वैसा सब्ट्रैक्शन करो। तो सेवन माइनस नाइन तो होता नहीं तो कैसे? तो सब्ट्रैक्शन कितना आता है? मैं जिस हिसाब से सब्ट्रैक्शन करता हूँ वैसे सब्ट्रैक्शन ऐसे आता है। तुम लोग अभी कैसे करते हो सब्ट्रैक्शन देखो, तुम्हारा मेथड अलग रहेगा। मैं कैसे करता हूँ? ये सेवन से नाइन नहीं जाता तो ये सेवनटीन बनता है। तो सेवनटीन माइनस नाइन आता है एट। तो ये सेवनटीन बनने के लिए क्या इधर एक एक्स्ट्रा देना पड़ता है। तुम लोग इधर से लेते हो क्या देखो, तो इधर एक एक्स्ट्रा दिया तो two plus one three, four में से थ्री गया वन, तो ज़ीरो, ज़ीरो नहीं इसको दस बनाना पड़ेगा, दस में से छह गया चार, तो इसको दस बनाने के लिए यहाँ पे एक एक्स्ट्रा देना पड़ता है, तो सिक्स में से दो गया फोर, और ये टू माइनस ज़ीरो टू, इनका सब्ट्रैक्शन ये आता है, ठीक है। तुम लोग तुम्हारे हिसाब से सब्ट्रैक्शन करो, तुमको जिस मेथड से सब्ट्रैक्शन होता है वैसा। करता हूं करता हूं, इधर इधर देखो, ठीक है। तो अभी क्या चाहिए? Two plus zero point four four one eight minus three, सबको मैं डिफरेंट डिफरेंट लिया, टू को अलग लिखा, डेसिमल वाले को अलग लिखा और माइनस थ्री लिखा अलग, ठीक है। तीनों को क्या किया है मैंने, अलग अलग लिखा है, टू को अलग, इसको अलग, इसको अलग। तो टू माइनस थ्री क्यों? टू माइनस थ्री क्या आता है? माइनस वन आता है। टू माइनस थ्री क्या आता है? Minus one plus zero point four four one eight. तो इसको कैसे लिख सकता हूं मैं? अकेला वन माइनस है, बाकी सब पॉजिटिव है, इसीलिए ऐसा करना पड़ता है। ये ऐसा उल्टा सीधा कैलकुलेशन क्यों करना पड़ता है? अकेला वन माइनस है, बस इंटीजर माइनस है और बाकी सब क्या चाहिए? पॉजिटिव चाहिए। ये वाली टर्म पॉजिटिव है, ये क्या है अभी निगेटिव है, ठीक है। तो इसको मैं कैसे लिख सकता हूं? One bar point four four one eight, one bar Point four four one eight. तो ये क्या है? ये जो यहाँ पे आया है, एक बार मैं और रिपीट करता हूँ, टेंशन मत लो, जितना समझता है उतना एक पहले फ़र्स्ट जब मैं बोल रहा हूँ तो जितना समझता है उतना अंडरस्टैंड करो, और एक बार रिपीट करता हूँ। तो ये क्या है? Y है या फिर लॉग ऑफ़ y है? तो ये है लॉग ऑफ़ y, जो यहाँ पर हमने कैलकुलेट किया है, ये वाला, ये लॉग ऑफ़ y है। तो y कैसे निकालने का, उसका एंटी लॉग निकालना पड़ेगा। लॉग y कैसे निकालना, इसका anti log one bar point four four one eight, one bar point four four one eight. तो वन बार मतलब कितना आता है? वन बार मतलब ten raise to minus one, one का बार मतलब ten raise to minus one. और एंटी लॉग के टेबल में कहाँ पे देखना है? पॉइंट फोर्टी फोर में वन और एट में, पॉइंट फोर्टी फोर में वन और एट में। चलो याद रखो, स्क्रीन शेयर करता हूं मैं। पॉइंट फोर फोर में one eight, point four four one eight, चलो आ गया। पॉइंट फोर फोर में वन कितना है? Twenty seven sixty one. Point four four में वन और एट, एट किधर है देखो, पॉइंट फोर फोर में वन यहाँ पर है और एट किधर है? इधर फाइव है। तो ट्वेंटी वन सिक्सटी वन और यहाँ पे कितना आता है? फाइव। यहाँ पे कितना आता है? फाइव। ये लाल कोने रे, ये लाल कोने रे ये, और यहाँ पे कितना आता है? ये फाइव। उस पर टच मत करो, वो स्क्रीन का क्या लाल लाल पिवड़ा पिवड़ा हो रहा है मुझे समझ में नहीं आ रहा है। एक बार मैं चेक करता हूँ बाद में, लेक्चर के बाद में वो क्या होता है किधर। तो ट्वेंटी सेवन सिक्सटी वन, लेकिन स्क्रीन को टच करके ऐसा लाल लाल काला काला मत करो। तो ट्वेंटी सेवन सिक्स वन और मीन डिफरेंस में कितना था? फाइव। तो फाइव उसमें ऐड किया तो वो कितना होता है? इतना। फाइव उसमें ऐड किया तो कितना होता है? ट्वेंटी सेवन सिक्सटी सिक्स। और डेसिमल कहाँ पे रहता है? इधर रहता है। Ten raise to minus one से मल्टीप्लाई किया तो zero point two seven six six कितना आता है? Zero point two seven six six. ठीक है, ओके। चलो एक बार लिख के लो, उसके बाद में रिपीट करता हूं। एक बार लिख के लो, उसके बाद में रिपीट करता हूं। ठीक है, चलो करो फटाफट, चलो लिखो फटाफट लिखो। कैल्सी पर मैं देखता हूं कितना आता है, बोलता हूं तुमको।
कैलकुलेटर पर ऐसा आता है। कैल्सी पर क्या है तो 0.276632302 आता है। ये कैसे कैलकुलेट किया? और एक बार मैं रिपीट करता हूँ, सब्ट्रैक्शन में थोड़ा डिफिकल्टी होता है। ओके, एक बार लिखो, मैं बोलता हूँ। ठीक है, डाउट्स बाद में, फुलारी डाउट्स लेक्चर के बाद में पूछ, मैं बताता हूँ। लॉग ऑफ सेवन वगैरह सब बताता हूँ। लेक्चर लिख के रखो बाजू में, लेक्चर के एंड में मैं बोलता हूँ ना, तब पूछो मुझे। चलो हो गया क्या, लिख के हो गया? आज कल से ऑडियो क्लियर है क्या? कल जैसा ऑडियो आ रहा था उससे आज का ऑडियो क्लियर है क्या? क्या नॉर्मल है? क्या कल जैसा था वैसा ही है? हम्म, आज थोड़ा क्लियर है। क्या हो रहा था, ये जो माइक है वो मैंने लैपटॉप को अटैच तो किया था, लेकिन वो जूम में कंप्यूटर का माइक सिलेक्ट कर रहा था। तो जूम में भी अभी ये माइक सिलेक्ट किया है, कभी-कभी ये कर रहा था सिलेक्ट, कभी कंप्यूटर का सिलेक्ट कर रहा था। तो आज साउंड एकदम सुपर क्लियर होगा। ठीक है, चलो एक बार मैं रिपीट करता हूं, सब लोग इधर देखो, लिखना बंद, लिखना बंद करो, चलो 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 इधर लिखना बंद करो। तो क्या करना है देखो, डिवीजन करना है। चलो सब लोग इधर अभी डिवीजन करना है इन दोनों का। तो लॉग लिया तो इसका लॉग माइनस इसका लॉग, डिवीजन का कन्वर्जन होता है सब्ट्रैक्शन में। इसका लॉग लिया इतना आता है, 1455 का लॉग लिया इतना आता है। ठीक है, ओके। लेकिन अभी ये मैं कैलकुलेटर पे सब्ट्रैक्शन करके दिखाता हूं तुमको क्या लफड़ा होता है। सब बच्चे इधर मैं क्या करता हूँ, सब बच्चे इधर एकदम पूरा अटेंशन दो, ये ऐसा इतना गंदा क्यों किया वो मैं बोलता हूँ। ये बड़ा है, ये छोटा है, ये बड़ा है, इनका मैं सब्ट्रैक्शन करूँगा कैलकुलेटर पे तो क्या आता है देखो, हाँ अभी मैं वो भी बताता हूँ। कैलकुलेटर पे मतलब अपना रेगुलर मेथड से अगर करोगे तुम लोग तो क्या आता है देखो, two point six zero four seven minus three point one six two nine, तो ये आता है minus zero point five five eight two. इनका सब्ट्रैक्शन किया एकदम अच्छे से देखो इधर, इनका सब्ट्रैक्शन अभी तुम लोगों ने नॉर्मल मेथड से किया, ऐसा इधर एडजस्टमेंट विदाउट एडजस्टमेंट किया तो ऐसा आता है। कैलसी ही ऐसा बताता है, ऐसा नहीं है, ये हम लोग भी कैलकुलेट कर सकते हैं, ऐसा डायरेक्ट किया तो। तो इसका एंटीलॉग ले सकता हूं क्या मैं, लेकिन ये जो सब्ट्रैक्शन मैंने निकाला इसका एंटीलॉग ले सकता हूं क्या मैं? इसका एंटीलॉग मैं नहीं ले सकता। क्यों? क्योंकि ये जो पार्ट है पॉइंट के लेफ्ट में, ये जो डेसिमल के लेफ्ट में, राइट सॉरी राइट में ये जो पार्ट है, ये हमेशा क्या चाहिए, पॉजिटिव चाहिए। डेसिमल के राइट में जो भी पार्ट है हमेशा क्या चाहिए, पॉजिटिव चाहिए। लेकिन ये छोटा है ये बड़ा है तो इनका सब्ट्रैक्शन पूरा का पूरा निगेटिव आया, तो ऐसा इसका एंटीलॉग में नहीं निकल सकता। इसका ये सब्ट्रैक्शन तो सही है, ये सब्ट्रैक्शन सही नहीं है क्या? तो ये सब्ट्रैक्शन तो सही है, इसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इसका एंटीलॉग निकाल नहीं सकते हम लोग, इसका एंटीलॉग नहीं निकाल सकते। तो इसको भी कैसे करने का एडजस्ट वो भी बताता हूं मैं बाद में, लेकिन मैंने क्या किया वो पहले बताता हूं। इसको भी आगे करके एडजस्ट करके ऐसे हम लोग ला सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। समझ में आ रहा है? इसका सब्ट्रैक्शन किया तो माइनस ये आता है, लेकिन डेसिमल पॉइंट के राइट में जो भी है वो माइनस नहीं चाहिए। उस, अगर वो माइनस है तो उसका एंटीलॉग नहीं निकल सकता, अगर वो माइनस है तो इसका एंटीलॉग नहीं निकल सकता। तो ये मुझे नहीं चाहिए, तो मैंने क्या किया है देखो, this minus this, this minus this, ठीक है। तो ये जो था इंटीजर को अलग रखा है मैंने, और ये पॉइंट वन सिक्स टू नाइन था उसको मैंने अलग रखा है, ठीक है, ओके। तो इन दोनों का सब्ट्रैक्शन किया, ये वाला पार्ट पूरा और ये वाला पार्ट पूरा, इन दोनों का सब्ट्रैक्शन किया तो ऐसा आता है। और माइनस थ्री को बाजू में रखा है, माइनस थ्री को बाजू में रखा है। अब इसको कैसे लिखा, इनका सब्ट्रैक्शन किया, यो ये वाला बड़ा है ये छोटा है, तो इनका सब्ट्रैक्शन तो पॉजिटिव पूरा का पूरा पॉजिटिव आएगा, और जो माइनस थ्री था वो बाजू में रखा था मैंने, ठीक है।
तो यहाँ पे दो इधर रखा, इस पॉइंट डेसिमल वाला पार्ट इधर रखा। अभी ये पूरा पॉजिटिव है तो ये वाला पार्ट भी पॉजिटिव है, ये वाला पार्ट भी पॉजिटिव है। और टू माइनस थ्री कितना आता है? टू माइनस थ्री अभी इंटीजर इंटीजर का सब्ट्रैक्शन तो टू माइनस थ्री आता है माइनस वन तो माइनस वन इधर। तो ये वाला पार्ट निगेटिव है, ये पॉजिटिव है, अपन अपन को ऐसा ही चाहिए। डेसिमल के लेफ़्ट वाला कुछ भी होने दो, पॉजिटिव या फिर निगेटिव। डेसिमल के राइट वाला हमेशा क्या चाहिए? पॉजिटिव चाहिए, तभी एंटीलॉग निकल सकता है। डेसिमल के राइट वाला हमेशा क्या चाहिए हमको? पॉजिटिव ही चाहिए। तो ये माइनस वन को वन बार लिखा और ये तो इसका एंटीलॉग निकाल दिया, ऐसा आता है। और वन बार के लिए ten raise to minus one, ठीक है। चलो अब ये थोड़ा डिफिकल्ट लगता है तो दूसरा भी मैं मेथड बोलता हूं। देखो इधर, यहां से भी कर सकते हैं हम लोग, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखो और एक बार बोलता हूं मैं, चलो दूसरा मेथड। ये इतना क्लियर क्या अभी? कमेंट में बोलो मुझे, ये क्लियर क्या मेथड? यहाँ पे कैसा एडजस्टमेंट किया है मैंने, ये क्लियर क्या? कमेंट में करो। क्लियर है तो यस सेंड करो। चलो इधर जो किया है क्लियर ना, ठीक है, वेरी गुड, सबको क्लियर है, अच्छा है, वेरी गुड। अब देखो और एक मेथड में बोलता हूं, और एक मेथड में बोलता हूं, ओके। उसका भी स्टेप वाइज करेंगे, उसका भी क्या करेंगे, स्टेप वाइज करेंगे। ये यहाँ पे भी थोड़ा जगह लगेगा, तो देखो ये वाला नंबर और एक मेथड से मैं लाता हूं। चलो इधर देखो, हाँ हाँ लेता हूं लेता हूं, और एक एग्जाम्पल, बहुत सारे एग्जाम्पल लेंगे। ये जरा डिवीजन थोड़ा डिफिकल्टी रहता है, इसको ही मैं अलग तरीके से करता हूं थोड़ा, तुमको जो मेथड इजी लगे वो वाला तुम करो। तो क्या था, क्या था, इधर गया था, देखो तो 2.6047 ये ऊपर वाले का लॉग आया था, माइनस नीचे कितना आया था 3.1629, ऐसा आया था ना, ठीक है, ऐसा आया था ना, ठीक है। तो इसका सब्ट्रैक्शन करना, ये छोटा है ये बड़ा है, तो इसका सब्ट्रैक्शन करने से अच्छा मैं क्या करता हूं, उल्टा सब्ट्रैक्शन करता हूं। इसमें से ये अगर माइनस करने के बाद सब, अभी मैं मैन्युअली करता हूं, कैलकुलेटर पे कुछ नहीं करता, तो बड़े में से मैं छोटा सब्ट्रैक्ट करता हूं, तो ऐसा लिखता हूं मैं 3.1629 माइनस 2.6047, इनका सब्ट्रैक्शन करता हूं और जो आंसर आता है उसको मैं माइनस देता हूं, जो भी आंसर आता है उसको मैं माइनस देता हूं। क्यों? क्योंकि छोटे में से बड़ा वाला सब्ट्रैक्ट किया तो माइनस ही आंसर आएगा ना। तो मैं यहाँ पे ही उल्टा किया, बड़े में से छोटा वाला सब्ट्रैक्ट किया और जो आंसर आता है उसको मैं उसका साइन निगेटिव करता हूं। ये पार्ट समझ रहे हैं ना, मतलब Two point six minus three point one, ये 2.6 मतलब ये पूरा 2.6 ये वाला पार्ट माइनस ये था, उसको ही मैंने यहाँ पे उल्टा लिखा है, माइनस ब्रैकेट के बाहर 3.16 माइनस 2.6, माइनस अंदर जाने के बाद ये वाला माइनस ही होता है, माइनस माइनस ये वाला पार्ट प्लस ही होता है, समझ रहा है ना? तो मैं उल्टा सब्ट्रैक्शन कर रहा हूं और जो आंसर आता है उसको वापस से नेगेटिव साइन देता हूं, ठीक है। तो नाइन माइनस सेवन कितना आ गया, दो। फोर माइनस टू माइनस फोर तो नहीं होता, तो इसको करना पड़ेगा ट्वेल्व, तो ट्वेल्व माइनस फोर आता है एट, तो इधर एक, एक लिखना पड़ता है। तो सिक्स माइनस वन कितना, फाइव, वन माइनस सिक्स नहीं होता तो इलेवन होता है, इलेवन माइनस सिक्स फाइव, और इधर एक आता है तो ये ऐसा आता है। तो इसका सब्ट्रैक्शन, ये जो रेगुलर था इसका सब्ट्रैक्शन कितना है, zero point five five eight two, जो इनका सब्ट्रैक्शन था ऐसा आया। लेकिन ये पूरा का पूरा माइनस है, ये पूरा का पूरा माइनस है, लेकिन डेसिमल के राइट में मुझे माइनस नहीं चाहिए, डेसिमल के राइट में मुझे माइनस नहीं चाहिए। मीटिंग एंड होने के बाद वापस इस पे ही क्लिक करके ज्वाइन करना है, अगर कोई नया है तो याद रखो। तो ये माइनस आया तो माइनस तो मुझे नहीं चाहिए। देखो तो दूसरा एडजस्टमेंट करने का तरीका क्या है, दूसरा एडजस्टमेंट करने का तरीका ऐसा है, एक माइनस बाहर लिखता हूं, फिर एक प्लस करता हूं। माइनस वन प्लस वन मतलब जीरो ही है, और ये जो नंबर था एज it is लिखता हूं minus zero point five five eight two. समझ रहा है क्या? देखो ये जो सब्ट्रैक्शन आया उसको एज it is लिखा, उसमें एक प्लस किया, इसमें वन प्लस किया, वन माइनस किया, तो वन प्लस और वन माइनस मतलब उसका जो वैल्यू है उतना ही रहने वाला है। वन प्लस और वन माइनस मतलब उसका जो वैल्यू उतना ही रहने वाला है। तो माइनस वन को मैं बाजू में रखता हूं, प्लस माइनस वन को मैं बाजू में रखता हूं और इनका सब्ट्रैक्शन अभी करता हूं, इन दोनों का सब्ट्रैक्शन करता हूं। तो दोनों का सब्ट्रैक्शन कैसा, one point zero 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 minus zero point five five eight two. देखो समझ रहा है क्या? ये माइनस वन को मैंने बाजू में रखा है और इन दोनों का सब्ट्रैक्शन पहले करके लेता हूं, वन माइनस this number, एक प्लस किया एक माइनस किया तो कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है ना। चलो पहले देखो हाँ जो भी इजी है तुमको बाद में तुम लोग सोचो, जो मेथड इजी है वो तुम बाद में सोचो, मैं दोनों बताता हूँ ना, मैं दोनों बताता हूँ, ठीक है। तो माइनस वन इधर लिया प्लस इधर, तो जीरो में से टू तो नहीं जा, जा सकता, तो इसको टेन करना पड़ेगा, तो टेन में से टू गया एट, तो यहाँ पे वन आता है, एट प्लस वन नाइन, यहाँ टेन में से नाइन गया वन, तो ये कितना आता है zero point four four one eight. तो अभी ये वाला पार्ट प्लस है, अभी ये वाला पार्ट प्लस है, वन बड़ा है जीरो पॉइंट फाइव फाइव छोटा है, तो बड़े में से छोटा माइनस करने के बाद प्लस आंसर आएगा, और अकेला यहाँ पे माइनस वन निगेटिव है और ये वाला पार्ट तो पॉजिटिव है, तो इसको कैसे लिख सकता हूं मैं, one bar point four four one eight, one bar point four four one eight, वही आता है क्या, देखो सेम आता है। सेकेंड मेथड क्लियर है क्या? सेकेंड मेथड क्लियर है क्या? क्या करने का, नॉर्मल सब्ट्रैक्शन। सेकेंड मेथड इधर देखो, सेकेंड मेथड क्या, अपना नॉर्मल सब्ट्रैक्शन करने का, रेगुलर सब्ट्रैक्शन, लेकिन ये माइनस नहीं चाहिए तो प्लस कैसे करने का, वन प्लस किया वन माइनस किया, तो इनका जो सब्ट्रैक्शन आता है इसमें ऐड किया बाद में, माइनस वन को वन बार लिखा और इनका जो सब्ट्रैक्शन आता है मैंने इधर लिखा, ऐसा। सेकेंड मेथड क्लियर है क्या? सेंड करो मुझे और लिख के लो, सेकेंड मेथड भी लिख के लो, लिखो सेकेंड मेथड ऑफ एडजस्टमेंट करो और यहां से लिखो, सेकेंड मेथड ऑफ एडजस्टमेंट ऐसा लिखो और यहां से लिखो। सेकेंड मेथड क्लियर है क्या? थोड़ा डिफिकल्टी है ये पार्ट वाला, थोड़ा डिफिकल्टी है ये पार्ट, थोड़ा डिफिकल्टी लगेगा, एडजस्टमेंट इतना आसान नहीं है, नहीं तो तुमको लगेगा अरे यार ये क्या डिफिकल्ट है क्या, ये समझ ही नहीं रहा थोड़ा, हाँ थोड़ा समझने में डिफिकल्टी हो जाएगा इसमें, ठीक है। चलो सेकेंड मेथड ऑफ एडजस्टमेंट लिखो, यहां तक सेकेंड मेथड ऑफ एडजस्टमेंट लिखो, second way of adjustment. Saturday exam रहेगा, संडे ऑफ, मंडे से वापस लेक्चर चालू, राइट। सैटरडे मतलब कल, कल एग्जाम, इंटीग्रेशन और लॉग, संडे ऑफ, मंडे से वापस लेक्चर स्टार्ट।
यहाँ पर ज़ीरो से बड़ा नंबर रहता है। देखो क्या है, बोलता हूँ मैं आज जरा बोलता हूँ। हो गया सबको? देखो, यहाँ पे अगर ज़ीरो है, यहाँ पे ज़ीरो है तो प्लस वन माइनस वन करने का। यहाँ पे ज़ीरो है तो प्लस वन माइनस वन करो। यहाँ पे वन है तो प्लस टू माइनस टू करना पड़ता है। यहाँ पे थ्री है तो प्लस फोर माइनस फोर करना पड़ता है। ठीक है? ये जो नंबर है, देखो, ये जो माइनस नंबर है, इससे इधर वाला नंबर बड़ा चाहिए। ये वन ही क्यों लिया, टू क्यों नहीं लिया मैंने? देखो, क्या बोल रहा हूँ मैं? यहाँ पर मैंने वन ही क्यों लिया, टू क्यों नहीं लिया? तो ये जो नंबर है, इससे बड़ा जो भी इंटीजर आता है, वही प्लस करने का, वही माइनस करने का। ये पॉइंट फाइव फाइव है, पॉइंट फाइव फाइव के आगे इंटीजर कौन आता है? पॉइंट फाइव फाइव के आगे इंटीजर आता है वन, तो वही प्लस करने का, वही माइनस करने का। ये अगर 1.55 रहता था, ये अगर 1.55 रहता था तो वन काम नहीं कर, करेगा। यहाँ पे अगर इंस्टेड ऑफ़ 0.55 1.55 रहता था तो क्या करने का? 1.5 के आगे वाले इंटीजर क्या आता है? 2, तो प्लस टू माइनस टू। यहाँ पे जो भी नंबर आता है, यहाँ पे जो भी नंबर आता है उसके आगे वाला इंटीजर, तो 1.5 है तो 2, 2.5 है तो 3 आएगा, 3.5 है तो 4 यहाँ पे, समझ रहे हैं ना? ऐसा इस केस में 1 ही आता है। ऐसा लिखो नेक्स्ट लार्जर इंटीजर, इसके बाद वाला जो इंटीजर आएगा, इसके बाद वाला नेक्स्ट लार्जर इंटीजर वो लेना है वहाँ पे, ठीक है। चलो डाउट्स है तो बोलो कुछ और किसके। प्रथमेश क्या बोल रहा है? यूज नंबर से एक नंबर बड़ा चाहिए, प्लस वन यूज डिजिट से। हम्म, एक नंबर बड़ा चाहिए। यहाँ पर जो है उससे एक बड़ा, ये जीरो है तो वन, ये वन है तो टू, ये थ्री है तो यहाँ पे फोर, सही है। प्रथमेश जो बोला वो सही है, ऐसा हो सकता है, ठीक है। और एक करने का, चलो और एक करेंगे।
चलो तो क्या करेंगे? ये वाला थोड़ा और डिफ़िकल्ट लग सकता है मैं, या नॉर्मली दे दूँ? चलो एक नॉर्मल करते हैं, फिर डिफ़िकल्ट वाला करते हैं। ये नॉर्मली है थोड़ा। 80.23 divided by 0.0214 80.23 divided by 0.0214 y तो log of y मतलब इसका log माइनस इसका log, दोनों का log लेके रखो, कितना कितना आता है देखो। दोनों का log लेके रखो। चलो ट्राई करो ये वाला तुम, ये वाला ट्राई करो। थोड़ा डिफ़िकल्ट जाएगा, डिवीज़न वाला पक्का डिफ़िकल्ट जाएगा, टेंशन मत लो, धीरे धीरे आता है, लेकिन धीरे धीरे आता है। और नहीं आ रहा तो कोई ऑप्शन नहीं है अपने पास, सीखना ही पड़ेगा, क्योंकि बोर्ड में ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बोर्ड में बहुत सारे न्यूमेरिकल्स इस पे आते हैं, तो ये सीखना ही पड़ेगा, कुछ भी होने दो, सीखना ही पड़ेगा। चलो ट्राई करो ये। ठीक है, मीटिंग बंद हो रहा है, मैं बंद करके एक बार स्टार्ट करता हूँ। मीटिंग बंद हो रहा है अभी, टाइम हो गया।